अगर आप आज के टाइम में थाने में देखोगे तो 3BH के अपार्टमेंट आपको 2CR के आसपास आजाता है ग्यारा सो का कारपेट यहाँ पे मैं आपके लिए लाया हूँ ग्यारा सो का कारपेट विथ 2 कारपाकिंग और 2 बड़ी बालकनी जो आपको मिल रहे हैं आपके living area में क्योंकि यह है 1 प्लस 1 का जोड़ी फ्लैट लोवर फ्लोर पे यह फ्लैट है और गार्डन फेसिंग फ्लै लिए तो आईए फ्लैट चेक करते हैं अगर आप देखोगे तो यह आपका एंट्री हो जाता है यह आपका एक बड़ा डोर यहाँ पे आ जाएगा और आप एक पूरा living area का टूर ले लिजिए जो कुछ यहाँ पर आपको दिख रहा है यह सब कुछ आपको मिलने वाला है इस फ्लैट है यह एक sales office था तो यह जो table है यह यहाँ से निकल जाएगा बाकी sofa site, chairs वगेरा सब आपको मिलेंगे अभी आप देखिए इसका जो balcony है काफी बड़ी सी balcony आपको मिलती है यह है इसका एक usp आप देखे balcony का size और पीछे balcony में बैठके आपको direct मिलता है garden view तो क्यूंकि इसमें दो आपको balcony मिलती है दो deck मिलता है तो अगर आपको gardening का short है तो यहाँ पे आप अपना complete garden बना सकते हो और दूसरी जो balcony है वो इस तरफ है यहाँ पे आप अपना sitting area बना सकते हो तो दोनो जो balcony आप view देखोगे तो दोनो बालकनी से आपको garden view मिलने वाला ह आप एक 3BH के देख रहे हो garden facing 3BH के देख रहे हो deck आपको compulsory है तो यह property एक बार चेक जरूर करनी चाहिए तो आई आगे की property चेक करते हैं तो यह जो area है आपका kitchen area हो जाता है यहाँ पे आपको एक completely proper modular kitchen बना के मिलेगा with dry space यहाँ पे आपका common washroom आ जाता है common washroom के साथ आपको एक dry area मिलेगा तो आप यहाँ पे check कर सकते हो यह भी काफी बड़ा सा dry space आपको यहाँ पे मिलता है इसी तरह से आपको दो common washroom मिलते हैं और दोनों के बाहर आपको काफी बड़ा सा dry space भी मिलता है तो आपको जैसे उस washroom को आप utilize कर सकते हो यह है आपका पहला master bedroom यहाँ पे आपको cupboard space आ जाता है तो आप यह पूरा एक easily three या four door cupboard में convert कर सकते हो साथ में आ जाती है आपको standing balcony और यहाँ पे आ जाता है आपका master washroom तो master washroom का size भी काफी decent है high end fitting के साथ में आने वाला है दोस्तों अभी हम check करते हैं इस flat का दूसरा bedroom अब क्यूंकि एक jody flat है तो यह भी space kitchen का है तो अपने हिसाब से flat के delivery के पहले बता सकते हो तो हम आपको उस तरह से kitchen बना के देंगे तो आपके पास choice है आप यहाँ पे भी बना सकते हो या वहाँ बनाना है वहाँ बना सकते हो इसके बाहर भी आपको एक dry space आ जाएगा तो अगर यह space को आप एक bedroom में convert कर रहे हो तो यहाँ पे kids bedroom या guest bedroom आप बना सकते हो यहाँ पे आपका common washroom आ जाता है जैसे हमने वहाँ चेक किया था same size का common washroom और उसके बाहर आपको एक dry space भी मिलेगा काफी बड़ा सा यह आपका दूसा master bedroom हो जाता है जैसे हमने वहाँ चेक किया था exactly वैसा ही है यहाँ पे आपको एक full length wardrobe का space है size काफी अच्छा है standing balcony भी मिल यह इस bedroom से भी आपको directly garden access garden का view मिल जाता है यहाँ पे आपका master washroom आ जाता है तो अगर इस particular flat का आप carpet मुझ से पूछे के तो usable carpet जो है वो 1100 का आपको usable carpet आएगा 2 covered car parking के साथ pricing है 1 crore 70 lakhs all inclusive काफी अच्छा pricing है तो अगर आपके requirement 3BH के थाने location में आप देख रहे हो तो एक बार यह property भी जरूर explore कीजिए आपको जरूर पसंद आएगी building का elevation काफी अच्छा है quality काफी अच्छा है और जो builder है वो भी A category builder है और सबसे important चीज आपको एक unused flat मिलने वाला है तो अगर आपकी requirement इस property के साथ match करती है तो call करके visit कीजिए और ऐसे ही interesting property वीडियो के लिए मेरे channel को follow क कीजिए थांकि यू सुछ